Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए चॉकलेट केक की रेसिपी लेकर आई हूँ। यह चॉकलेट केक बिना अंडे और बिना अवन के बना है। और देखिए ये कितना फ्लफी, सॉफ्ट, स्पंजी, रुई के जैसा इतना सॉफ्ट चॉकलेट केक बना है। तो चलिए केक बनाना शुरू करते हैं। मैंने एक स्टॉक पॉट लिया है। पॉट के बॉटम में हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे। इसके अंदर एक स्टैंड रख देंगे, लिड के साथ ढक देंगे और लिड का जो ये हॉल है इसको थोड़ा सा आटा लगाकर बंद कर देंगे। गैस ऑन कर देंगे। मीडियम फ्लेम पर प्री हीट करेंगे। इतने समय में ये प्री हीट होगा उतने समय में हम केक का बैटर तैयार कर लेते हैं। eggless chocolate केक बनाने के लिए एक बॉल लेंगे। बॉल के अंदर हम एक कप ताजा दही डाल देंगे। आधा छोटा चम्मच baking soda डालकर मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद आधा कप वेजिटेबल ऑयल डाल देंगे और एक चौथाई कप दूध डाल देंगे। और केक बनाने के लिए सारे इंग्रेडिएंट्स रूम टेम्परेचर पर होने चाहिए। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद बॉल के ऊपर एक छलनी रखेंगे। छलनी में आधा कप पीसी हुई चीनी डालेंगे और एक चौथाई कप chocolate powder डाल देंगे। एक कप मैदा भी डाल देंगे। एक चौथाई चम्मच नमक और एक छोटा चम्मच baking powder डालकर छान लेंगे। छानने के बाद सारे मिक्सचर को हम अच्छे से धीरे धीरे मिक्स करेंगे। और देखिए मिक्स करने के बाद इस तरह से हम चॉकलेट केक का बैटर तैयार कर लेंगे। केक का बैटर इस तरह से स्मूथ होना चाहिए, रिबन के जैसी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। बैटर पूरी तरह से बनकर तैयार हो गया है। और दूसरी साइड एक सिक्स इंच का केक टिन लिया है और इस तरह से केक टिन के अंदर बटर पेपर लगाकर सेट कर लिया है। तैयार किया हुआ केक का बैटर इस केक टिन के अंदर डाल देंगे। केक टिन को प्री हीटेड पॉट में रख देंगे और ऊपर से ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन के ऊपर कोई भारी बर्तन रख दे ताकि जो स्टीम पॉट में से बाहर ना आए। और मीडियम फ्लेम पर हम 40 से 45 मिनट के लिए बेक करेंगे और बीच में बिल्कुल भी लिड नहीं हटाएंगे और ना ही गैस को कम और ज्यादा करेंगे। और 45 मिनट होने के बाद लिड उठाकर चेक करेंगे।
अब इसके अंदर एक स्क्यूअर डालकर चेक करेंगे केक बना है और नहीं है।
और देखिए पूरी तरह से साफ बाहर निकला है। इसका मतलब केक हमारा पूरी तरह से बन चुका है। अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। जब पूरा ठंडा हो जाए उसके बाद हम केक टिन को इस पैन में से बाहर निकालेंगे। और देखिए फ्रेंड्स, केक हमारा पूरी तरह से बन चुका है। अब हम इस केक को आसानी से केक टिन से बाहर निकाल सकते हैं। इतना बढ़िया बिना अंडे का और बिना अवन के सॉफ्ट स्पंजी रुई जैसा केक बनकर तैयार हुआ है। इस केक को आप अपने फेवरेट फ्रॉस्टिंग के साथ डेकोरेट करें, आपको खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। और फ्रेंड्स, ये नमक को आपको फेंकने की जरूरत नहीं है। इस नमक को ठंडा होने के बाद किसी कंटेनर में डालकर बंद करके रख दें और जब भी आप बिना अवन के केक बनाएं तो इसी नमक का दोबारा से इस्तेमाल कर सकते हैं। चॉकलेट केक की रेसिपी आपको जो अच्छी लगी तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.